गुजरात की आँखों का तारा सापुतारा आपने कभी इमेजिन किया है? स्वर्ग, वाटरफॉल, फॉगी वेधर, ग्रीनरी सापुतारा हिल स्टेशन बहुत ही कुपसूरत है देखो आगे मैं इस जगा पे पहली बार गया था पर इतना खुपसूरत था जैसे मानों की धर्थी पर स्वर्ग है बाहर विदेश जाने की कोई ज़रूरत नहीं सापुतारा हिल स्टेशन निजुलेंड से भी बढ़कर है मौनसुन सीजन में सापुतारा का एक्स्पिरियंस करना एक अलग ही मज़ा है यहां की बाते खुपसूरती और वाइप्स नेक्स लेवल बनाती है मैं ऐसे ही हिर्चेशन पे बार बार जाना चाहूंगा हाँ सन्राइस पॉइंट तो नहीं दिखेगा पर क्लावडी वेदर जस आपके आज पास होंगे बस उसे फिल करो और अमेजिंग नजारे आपके सामने होंगे कभी-कभी ऐसा लगता है कि वक्त बस रुकसा गया है ऐसा लगता है बस इस फॉगी वेदर में मैं बैठा रहूं बादलों में खोया सापुतारा आज मैं पहली बार आया हूँ जो जगह है यहां पर तो मैं आ गया हूँ सापुतारा जो गुज्रात के लोगों का एक फेमस प्लेस होता है जहां पर बाद मैं थोड़े ही दूर हूँ तो चलो चलते हैं एंड लेट्स को मैंन हम सापुतारा तो पाँच गए और वह की दूटीफुल लोकेशन हे आप मेरे पीज़ें तेख सकते हूँ अब हम जो आपल व्यू पॉइंट है वहां पर तो हम नहीं गए जाएंगे थोड़ी देर में बस उससे पहले एक व्यू दिख रहा था तो हमने सोचा के चलो इसको भी एक्सपॉर्ट कर ले और मज़े ले अब है जो में डेस्टिनेशन है अब है यह संद्राइश अपी अब है यह पॉइंट है अच्छा है पॉइंट है अच्छा एंट में थोड़ी दूपी है आप देख सकते हैं अब है सब्सक्राइब महारास्टर की बॉर्डर तो बस यहां बेभी हब किल्ला यानि की गर्ड चड़ने की ट्राइक करने वाले हैं अभी थोड़ा ही उपर है आपको दिखाता हूं मेरा पैच कहां यह रहा यहां से उपर जाना है कि सुबह थोड़ी बारिस हुई थी अब उतार आए तो फर्स्टेम यह जीप लाइनिंग करने वाला हूं तो लेट सी कैसे हो पाते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो आज मैं कर रहा हूं जीप लाइनिंग कर दो हरो बड़ थामस कर दो है कि discord है तर है कि वरीला हूं यहां से जे तो है यहां से भाई गजब का एक्सपिरियंस था मेरा आज तो यस पाल वह वाली फिलिंग्स आ गई ओ आस्मानों की उच्छाई पर वह वाली फिलिंग्स आ गई पर काफी मज़ेद आ था डरने वाली कोई बात थी नहीं करेंगे कभी ना कभी पर दुबाइ जाके करेंगे क्युकि वहां पर बहुत अच्छे से होता है और सब सेफ्टी के साथ होता है कि सेप्लाइण में मसे तो आए यहां पर भी इस कैम वाली जो गेम होती है वह यहां पर यह आपको दिखाता हूं यह रही जो रिंग डालने वाले स्केम क्योंकि यहां से तो जम्प करी लेती है वह रिंग तो यह करना तो बनता नहीं है और एक गेम है वह आपको दिखाता हो बेजिक अली होता क्या है तीन व्लासिस होते है तो एक बॉल देते हैं और तीनों को एक साथ गीराना है वह इंपॉसिबल होता है क्योंकि उन्होंने जो गेप रखा होता है वह बहुत ही बड़ा होता है तो वह दो गीरेंगे या तो फिर एकी गीरेगा तो यह सब में पैसे परबाद करना मुझे सही नहीं लगठा तो यह मैं नहीं करूगा तो इस अब उतारा हिल स्टेशन पर यहां पर बहुत सारी जगाह ऐसी है जहां पर आप अड़ेंचर कर सकते हो बहुत तरह गेमिंग एरिया है जहां पर आप गुम सकते हो और अच्छे से एक्स्प्रोर कर अच्छी रही है अब लगी थी थोड़ी से भूख तो मैं खाऊंगा बुट्टा भेल अब फाइनली बुट्टा भेल भी खाली यासपाल कैसी लगी बुट्टा भेल चलेगी ठीक टाक ती आपर चलेगी या सूरत से बाहर आओगे तो भाई खाने के मामले में तो आपको दिक्कत होने ही वाली है बहुत कंप्रोमाइज करना पड़ता है पानी का भी कोड़ा टेस्ट चेंज हो जाता है पर कोई नहीं हां बस टेबल पॉइंट से अब हम निकल रहे हैं देखते हैं यहां आपके फीछे कोई प्लेज अच्छी मिलेग तो यहां पर बीचे देखा रूप वे 77 रूपीज में रिटन भी है तो बहुत बीट थी एक दो गंटे का वेटिंग था तो यह आप मेरे पीछे देख सकते हो तो अब नहीं जाएंगे हम क्योंकि नहीं मजाएगा एक दो गंटे के लिए हम यहां पर खड़े रहें नहीं ह नहीं हो सकते हैं यह इसमाल भी मना कर रहा है सापुतारा सापुतारा साथ समुंदर पार पीचे पीचे आ गई है तेरे मज़े आए बस क्या ही करना चाहता हूं मैं मज़े याद देखो रूपे में जाने का अभी भी है वह रहा रूपे जा रही है नहीं जाना आप छोड़ दो नेक्स्ट टैम कभी आएंगे सापुतारा तो डेफिनेटली हम संसेट भी देखेंगे और रूपे भी करेंगे करने के लिए बहुत बीड़ है यहां पर इसके बीच में ऐसे व्लॉगिंग करने की मज़ा आती है यस्पाल कितना यह बोडिन का सो रूपया स्कूटर का बाइस सो रूपया तो बहुत ही महंगा है एक ही राउंग सिर्फ वो भी 100-200 मिटर होगा उससे ज्यादा नहीं हम करेंगे बोटिंग रोपे में बहुत भीड़ थी तो हमने शोचा कि हम बोटिंग कर लेंगे यहां पर आके टि दो हो या चार तीन सो रुपय ही लगेंगे अब हैं हम दो लोग और कभी से दून रहे कोई और दो लोग मिल जाए पर यहां पर कोई नहीं मिल रहा है और बिसीकली कुछ नहीं हो रहा है मेरी चैनल के नाम पूछ रहा है क्यूंकि मैं व्लॉगिंग कर रहा हूं तो और वो है इसलिए मैंने सोचा के कोई दो और हो तो अच्छा है पर नहीं मिले अनफोर्चुनलेटली तो कोई बात नहीं अब हम नहीं करेंगे यह भी पूरा मार्केट खचो खच बरा हुआ हुआ है इंटम खतनाग वाला बरा हुआ है खाने पीने की चीज़े छोटे बच्चों क करें हस्ते रहो मस्ता रहो अपने सपनों को पुरा करो मुझे अलविदा दो मैं मिलता हूँ नए व्लोग में जैस्री क्रिश्न जैस्री राव